साथियों, बीते सो वर्षों में, AMU ने दुनिया के कई देशों से भारत के समंदों को ससक्त करने का भी काम किया है। उर्दू, अर्भी और फार्सी भार्षा पर यहां जो रिसर्च होती हैं, इस्लामिक सहित्य पर जो रिसर्च होती हैं, वो समूचे इसलामिक वर्ड के साथ भारत के सांसकूर्तिक रिस्तों को नई उर्जा देती हैं। मुझे बताया गया है कि अभी लगभग एक हजार विदेशी स्टूडेंट्स हमारे यहां A.M.U. में पढ़ाई कर रहे हैं ऐसे में A.M.U. की यह भी जिम्मेदारी है कि हमारे देश में जो अच्छा है जो बहतरीन है जो देश की ताकत है वो देखकर वो सिखकर उसकी यादे लेकर के यह चात्र अपने अपने देशों में जाए क्योंकि A.M.U. में जो भी बाते वो सुनेंगे देखेंगे उसके आधार पर वो राष्ट के तौर पर भारत की आइडेंटिटी से जोडेंगे इसलिए आपके संस्थान पर एक तरह से दोहरी जिम्मेदारी है अपना रिस्पेक बढ़ाने की और अपनी रिस्पॉंसिबिलिटी बखुबी निभाने की आपको एक तरफ अपनी युनिवर्सिटी के सौप पावर को और निखारना है और दूसरी तरफ नेशन बिल्दिंग के अपने दाइत्व को निरंतर पूरा करना है मुझे विश्वास है एम्यू से जुड़ा प्रतेक व्यक्ति प्रतेक छात्र छात्रा अपने कर्तम्यों को ध्यान मर रखते हुई यही आगे बढ़ेगा मैं आपको सरसय्यद द्वारा कही गई एक बात उस बात की आज याद दिलाना चाहता हूँ उन्होंने कहा था अपने देश की चिंता करने वाले का पहला और सबसे बड़ा कर्तव है कि वो सभी लोगों के कल्यान के लिए कार्य करें भले ही लोगों की जाती मत या मजहब कुछ भी हो साथियों अपनी इस बात को विस्तार देते हुए सरसयत ने गुधान भी दिया था उन्होंने कहा था जिस प्रकार मानव जीवन और उसके अच्छे स्वास्ता के लिए शरीर के हर अंग का स्वस्त रहना जरूरी है वैसे ही देश की सम्रुत के लिए भी उसका हर स्तर पर विकास होना आवशक है साथियों आज देश भी उस मार्क पर बढ़ रहा है जहां प्रतेक नागरी को बिना किसी भेदभाव देश में हो रहे विकास का लाब मिले देश आज उस मार्क पर बढ़ रहा है जहां का प्रतेक नागरी को सम्विधान से मिले अपने अधिकारों को लेकर निश्चिंत रहे अपने भविश को लेकर के निश्चिंत रहे देश आज उस मार्क पर बढ़ रहा है जहां मजहब की बदर से कोई पीछे न छुटे सभी को आगे बढ़ने के समान अउसर में, सभी अपने सपने पूरे करें, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, यह मंत्र इसका मूल आधार है। देश की नियत और नीतियों में यही संकल्प जलकता है। आज देश गरीबों के लिए जो योजनाय बना रहा है, जो बिना किसी मत मजहब के बेद के हर वर्थ तक पहुँच रही है। बिना किसी भेदभाव, 40 करोड से जादा गरीबों के बैंक खाते खुले। बिना किसी भेदभाव, 2 करोड से जादा गरीबों को पक्के घर दिये गए। बिना किसी भेदभाव, 8 करोड से जादा महलाओं को गैस कनिक्षन मिला। बिना किसी भेदभाव, कोरोना के इस समय में 80 करोड देशवास्यों को मुप्त अन्न सुनिश्चित किया गया। बिना किसी भेदभाव, आईश्मान योजना के तहर, 50 करोड लोगों को 5 लाख रुपिय तक का मुप्त इलाज संबव हुआ। जो देश का है, वो हर देशवासी का है। और इसका लाप हर देशवासी को मिलना ही चाहिए। हमेरी सरकार इसी भावना के साथ काम कर रही है।